देखो, अभी CAATSA जो है वो बहुत ज़्यादा चर्चा में है, इसके बारे में हम बात करेंगे। उससे पहले ये जान लो कि ये चर्चा में है क्यों। अभी अभी रशियन मिसाइल जो है S-400, जिसका जो डील है वो इंडिया ने रशिया के साथ 2018 में ही कर लिया था, बट कुछ प्रॉब्लम्स के कारण अभी तक ये खिंचा चला आ रहा है। तो अब इसकी जो सप्लाई है, जो delivery है रशिया इंडिया को जो दे रहा है S-400 missile, वो स्टार्ट हो गई है, ठीक है। मतलब हमारे पास S-400 missile आना शुरू हो गए हैं। देखो ऑलरेडी ये चाइना के पास है पहले से ही, ठीक है। देखो ये जो मिसाइल है ये सरफेस टू एयर मिसाइल है, ये रशिया के द्वारा बनाया गया एक मिसाइल है जो कि बहुत ज़्यादा ताकतवर है। और इसी का ये कारण है कि यूएस ने इसको लेकर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स क्रिएट की हुई है। 2018 में जब ये डील साइन हुआ था इंडिया और रशिया के बीच में, तभी से यूएस इसका विरोध कर रहा है। यूएस डराता रहता है कि मैं sanctions, हम sanctions लगा देंगे। देखो यूएस ने बोला है कि रशिया, ईरान और नॉर्थ अमेरिका के साथ कोई भी देश अगर डिफेंस को लेकर कोई भी डील करता है, कोई भी डिफेंस इक्विपमेंट्स मंगवाता है, तो उस पर sanctions लगाए जा सकते हैं, ठीक है। इन तीनों देशों के साथ अगर कोई भी डील होगी डिफेंस सिस्टम को लेकर, तो उन देशों में, जैसे भारत और रशिया के बीच में ये डील हुई है, तो यूएस बोल रहा है कि रशिया के साथ आपने डील करी है डिफेंस सिस्टम के लिए, तो हम आप पे sanctions लगा सकते हैं। और ये आज की बात नहीं है, ये जब से ट्रंप थे तभी ये बातें होने लगी थी, ठीक है। तो अभी तो नए प्रेसिडेंट आ गए हैं जो बिडेन, अब देखो वो क्या करते हैं। लेकिन फिर भी CAATSA जो है वो चर्चा में है। CAATSA को इम्प्लीमेंट ही यूएस ने इसलिए किया था ताकि कोई भी देश अगर ईरान, रशिया और नॉर्थ कोरिया के साथ डील करेगा, उनसे डिफेंस की चीज़ें लेगा, मिसाइल वगैरह लेगा, तो उन पर कई तरह के sanctions, कई तरह के प्रतिबंध लगा दिए जाएंगे, जिससे काफ़ी ज़्यादा नुकसान होता है, ठीक है। यूएस एक बहुत ज़्यादा पावरफुल कंट्री है, अगर वो किसी चीज़ को लेकर सैंक्शन लगाता है तो इससे बहुत ज़्यादा नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। और यही बात अभी इंडिया को लेकर भी हो रही है कि शायद इंडिया को भी sanctions का सामना करना पड़े। देखो ये जो कानून है CAATSA, जिसका फुल फॉर्म है countering America's adversaries through sanction act, ठीक है, ये इसका फुल फॉर्म है C double A T S A, CAATSA, ठीक है। ये अमेरिका के द्वारा इम्प्लीमेंट किया गया था 2017 में। इसको अमेरिका ने इम्प्लीमेंट ही इसलिए किया था ताकि उन अपने जो दुश्मन है, अमेरिका के जो दुश्मन है, उनमें खौफ पैदा कर सके, ठीक है, उनमें डर पैदा कर सके। किसी भी तरीके का सैंक्शन इसमें अमेरिका लगा सकता है दूसरे देश पे। ये जो कानून है, ये जो कानून है इसको अमेरिका ने लाया था 2017 के 2 अगस्त को, ठीक है, और इसको इम्प्लीमेंट किया 2018 की जनवरी में, ठीक है, इसको लागू कर दिया 2018 की जनवरी में। ये जो कानून है इसके थ्रू अमेरिका अमेरिका के जो दुश्मन देश है, जिनको अमेरिका अपना दुश्मन मानता है, कौन है वो तीन देश? रशिया, ईरान और नॉर्थ अमेरिका, ठीक है। इन देशों को अमेरिका अपना दुश्मन मानता है। और ये जो CAATSA कानून है इसके तहत अमेरिका के जो राष्ट्रपति हैं, जो वहाँ के प्रेसिडेंट हैं, उनको ये हक है, ये अधिकार है कि वो अमेरिका विरोधी जो देश है उन पर sanctions लगा सकता है। sanctions किस तरीके के, किसी भी तरीके का हो सकता है, ठीक है। इस कानून के ज़रिए जो अमेरिका के राष्ट्रपति हैं वो किसी भी देश पर इंपोर्ट एक्सपोर्ट का प्रतिबंध लगा सकते हैं, ठीक है। किसी भी तरीके की बिजनेस और अमेरिकन जो सिक्योरिटी है, जो रक्षा है, उसको लेकर भी sanctions लगाए जा सकते हैं। और अमेरिका ऐसे देशों पर न्यूक्लियर वेपन्स का जो एक्सपोर्ट होता है उस पर भी सैंक्शन लगा सकता है, ठीक है। अभी तक के जितने भी राष्ट्रपति थे सभी ने इस चीज़ को लेकर थोड़ा सा इंडिया को लेकर थोड़ा नरम रुख दिखाया था, मतलब इंडिया पे sanctions नहीं लगाए थे अभी तक। लेकिन देखो अभी कुछ कहा नहीं जा सकता, ठीक है। अब प्रेसिडेंट चेंज हो चुके हैं, अब S-400 missile का जो आगमन है वो भी स्टार्ट हो चुका है, तो अब अमेरिका का इंडिया की तरफ क्या रुख होगा वो पता नहीं है। लेकिन अमेरिका क्या चाहता है? अमेरिका चाहता ये है कि इंडिया जो है रशियन S-400 missile की जगह American air defence system Patriot खरीदे। लेकिन इंडिया का ये कहना है कि रशिया का जो S-400 missile है उसके सामने अमेरिका का पेट्रियाट कुछ भी नहीं है, कहीं पर भी नहीं टिकता है और ये हमारे लिए बिल्कुल उपयुक्त है। S-400 से हमारा सारा काम जो है वो हो जाएगा, बहुत ही स्ट्रॉन्ग मिसाइल है ये, ठीक है, बहुत ही ताकतवर है। लेकिन अमेरिका का कहना है कि उनसे ये डिफेंस डील की जाए, ठीक है। तो देखो डील तो हो चुकी है, अब आना भी शुरू हो गए हैं, तो हो सकता है sanctions वगैरह लगे और ये भी हो सकता है कि ना लगे, ठीक है। इस पर अभी भी कोई बात नहीं हुई है, पर फिर भी CAATSA में जो भी, CAATSA के जो भी लॉज हैं उनमें जो भी sanctions हैं वो लगाए जा सकते हैं अमेरिका के द्वारा। अब हमें ये देखना है कि CAATSA लगता है या नहीं, ठीक है। ये पूरी तरीके से यूएस पे डिपेंड कर रहा है अभी और उसी पे सबकी नज़र बनी हुई है, ठीक है ना। तो आज के लिए इतना ही। I hope आपको डिटेल में ये टॉपिक समझ में आया होगा और CAATSA क्या है ये भी आपको समझ में आया होगा। अगर फिर भी आपको कोई डाउट या कन्फ्यूजन हो तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। आगे अगर कोई भी अपडेट आएगा तो मैं आपको अपडेट देती रहूँगी, ठीक है। Thank you.